Baidu News.
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए।
मेरे प्यारे दोस्तों, Pak media की खबर आप तक पहुंचाने में बहुत मेहनत लगती है और आप जब सब्सक्राइब नहीं करते हो तो वीडियो बनाने का हौसला कम हो जाता है। कृपया सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई वीडियो गलत लगती है तो हमें कमेंट करके बताएं और पाकिस्तान को क्या मैसेज देना चाहते हैं कमेंट में बताएं।
पूरी दुनिया इन दिनों corona की मार झेल रही है। लगातार दुनिया भर में मौतों का आंकड़ा भी बढ़ता जा रहा है। वहीं पाकिस्तान में भी इन दिनों corona को लेकर हड़कंप मचा हुआ है। पाकिस्तान में चार सांसदों की कोविड उन्नीस रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इनमें मौलाना अताउर रहमान, मिर्जा मोहम्मद अफरीदी, अबिदा मोहम्मद अजीम और सीनेटर फिदा मोहम्मद coronovirus से संक्रमित हुए हैं। इससे पहले हाल ही में पाकिस्तान नेशनल असेंबली के स्पीकर असद कैसर भी coronovirus से संक्रमित पाए गए थे। पाकिस्तान में coronovirus के मामले अब लगातार तेजी से बढ़ रहे हैं। वहां coronovirus का सबसे ज्यादा कहर पंजाब और सिंध प्रांत में देखा जा रहा है। पंजाब और सिंध प्रांत को मिलाकर अकेले अब तक पच्चीस हजार से ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं। यह पाकिस्तान में आए कुल मामलों का सबसे ज्यादा है। पाकिस्तान में अब तक कुल सैंतीस हजार तीन सौ सत्तर मामले सामने आ चुके हैं। वहीं मंगलवार को पाकिस्तान में चीनी राजदूत याओ जिंग ने पाकिस्तानी सेना के चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से coronovirus को लेकर बातचीत की है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन ने पाकिस्तान को corona पीड़ितों के इलाज में जरूरी दो टन चिकित्सा उपकरण भेजे हैं। इनमें N ninety five mask, ventilator, test kit, medical protective कपड़े भेजे हैं। और इतना ही नहीं, चीन के अलीबाबा फाउंडेशन ने हवाई रास्ते से पाकिस्तान को पचास हजार coronovirus के किट भी भेजे हैं।